नमस्कार दोस्तों मैं सुगनानंद हाजिर हूँ आप सभी के बीच एक बार ऐसी घर को चाहता है कि हमारा हिंदुस्तान आत्म निर्भर बन सके और आज वे हम बात करेंगे जीरा-bisket बिस्किट उत्पादन के मामले में भारत अमेरिका और चीन के बाद तीसरे नंबर पर आता है पहले बिस्किट का नाम सुनके ही जहन में पाड़े जी का ख्याल आता था लेकिन तब से अब तक बिस्किट इंडस्ट्री ने काफी लंबा सफर पैकर लिया है आज बाजार में इस पेशन्स के लिए शुकर फ्री बिस्किट हैं तो वहीं मीठे नमकीन के अलावा ये अलग-अलग फ्लेवर्स में विक रहा है इन्हीं में से एक है पेस्टी जीरा बिस्किट बच्चों के साथ साथ बड़े भी इसके शौकीन हैं अगर आप कहीं सफर पर निकले हैं तो कुर-कुरे जीरा बिस्किट रास्ते के लिए अच्छा स्नैक हैं जीरा बिस्किट आपकी छोटी-छोटी भूग का भी इजी सल्यूशन है इस वज़ए से इसकी मार्केट đến डिमान्द हमेशा बनी रहती है IID आज आपके लिए लेकर आया है जीरा बिस्किट के बिस्निस से जुड़ी सारी जानकारी तो आईए अब जानते हैं ये बिस्किट बनता कैसे है क्यूमिन बिस्किट या जीरा बिस्किट बनाने के लिए आपको रौ माटीरियल बजार से खरीदना होगा इस raw material में घी, बटर, शुगर, मैदा, जीरा, बेकिंग पाउडर, मिल्क पाउडर और मसाले शामिल हैं जीरा बिस्किट बनाने के लिए जिन मशीन और एक्विप्मेंट का इस्तमाल करना होगा अब उसके बारे में जान लेते हैं मशीन में डो नीडर, ट्रे अवन और अंसिलरी मशीन के साथ ही जेनरल बेकिंग टूल्स और एक्विप्मेंट और मैटीरियल हैंडलिंग एक्विप्मेंट की भी आवशक्ता होगी इन मशीन और एक्विप्मेंट को ऑपरेट करने के लिए 20 किलो वाट थ्री फेस इलेक्रिक कनेक्शन चाहिए वहीं इस पूरे सेटप के लिए लगभग बंधरा सौ से 2000 स्क्वेर फिट का लाइन्ड एरिया लगेगा जीरा बिस्किट बनाने की विधी की बात करें तो सबसे पहले रॉम मटीरियल्स को दो नीडर में डाला जाता है जहां इन्हें मिक्स करके दो तयार किया जाता है इसके बाद दो रोल बनाये जाता है जिसमें दो में मैदा मिलाकर इसे रोल करके इसे sheeting के लिए suitable form दिया जाता है फिर डो की manually sheeting करके इसमें जीरा मिलाकर दो sheet तयार की जाती है अब तयार दो sheet को biscuit के size में manually काट कर इसे tray oven का इस्तमाल कर bake किया जाता है बेकिंग के बाद तैयार बिस्किट को थोड़ी दे ठंडा होने के लिए ट्रे में रख दिया जाता है आखिर में पैकिंग करके बजार में बेजने के लिए बेजा जाता है जीरा बिस्किट को आप 6-8 लोगों की मदद से बना सकते हैं जिसमें 3 स्किल्ड और 3 अंस्किल्ड लेबर के साथ ही एक सूपरवाइजर शामिल है 200 केजी पर डे रेटेड प्रोड़क्शन केपासिटी के सेमी आटोमाटिक क्यूमन बिस्किट मेकिंग यूनिट शुरू करने के लिए 25 से 28 लाग का इंवेस्टमेंट करना होगा जीरा बिस्किट के इस बिस्नेस में 25 प्रतिशत तक ग्रॉस प्रोफिट मार्जन होता है इस वीडियो में बताई गई सभी फिगर्स, प्रोड़क्शन केपासिटी, सप्लाई चेंस और मार्केट स्ट्राटेजी पर डिपेंड करती हैं Food Safety and Standards Authority of India यानी FSS AI द्वारा Food Products की जाच की जाती है इसलिए किसी भी Food Product के बिस्नेस के लिए इसका लाइसंस बहुत जरूरी है इसके अलावा जीरा बिस्किट के बिस्नेस के लिए GST और उध्यम लाइसंस भी लेने हो इस व्यवसाय को शुरू करने के लिए आप केंद्र और राज सरकारों द्वारा चलाई जा रही अन्य सबसिडी और अनुदान योजनाओं का भी लाब उठा सकते हैं आज IID याने Institute for Industrial Development ने आपको जीरा बिस्किट मैनिफैक्टरिंग की सारी जरूरी जानकारी दी अगर इस बिस्नस से जुड़ी किसी भी तरह की एक्सपर्ट एडवाईस या गाइडेंस की आपको जरूरत है तो आप हमारी इमेल आइडिय और हमारे पोन नंबर के थूँ हम से संपर्क कर सकते हैं और जाधा जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.iid.org.in पर विजिट करें और साथी साथ आप हमारी एप Entrepreneur India Life को डाउन्लोड करना ना पूले घंडवार